हेलो एवरीवन, तो अब हम लोग यहाँ पर phylum chordata जो कि एनिमल किंगडम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसका फिफ्थ क्लास पढ़ने जा रहे हैं। ठीक, जैसा कि हम लोगों ने पिछले क्लास में पढ़ा था phylum chordata का फोर्थ क्लास एव्स, जिसको हम लोग बर्ड भी कहते थे। बर्ड के बाद अब हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे mammals. ध्यान रहे mammals जो है ये हमारा फिफ्थ क्लास में आता है, ओके, phylum chordata का, और ये एनिमल किंगडम का लास्ट टॉपिक है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपने आप में, because जो we human beings इसी में आते हैं, हम जितने भी इंसान हैं वो सब mammals के कैटेगरी में आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, और नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। देखिए mammals का पहले तो मैं आपको यहाँ पर मीनिंग समझाता हूँ कि mammals का मतलब क्या होता है। तो ये जो वर्ड है ना mammals, ये वर्ड आया है ममा से। अब ममा का मतलब क्या होता है? ब्रेस्ट, मतलब क्या कि मैमरी ग्लैंड, ऐसा एनिमल जिसमें मैमरी ग्लैंड होता है। ठीक है, तो I think ये बात जो मैंने अभी आपको बोला वो चीज़ आप समझे होंगे। अब यहाँ पर एक सवाल है कि मैमरी ग्लैंड क्या होता है। तो मैमरी ग्लैंड वैसा ग्लैंड है जिसके मदद से एक मदर अपने बच्चे को मिल्क क्या करती है, फीड कराती है। और एक बात याद रखिएगा, एक नीट में यह सवाल आया हुआ भी है कि mammary gland is the modified gland of sweat gland. तो बिल्कुल सही सुना आपने, मैमरी ग्लैंड जो है ना वो स्वेट ग्लैंड का मॉडिफाइड फॉर्म है। I think ये बात आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और mammary gland are those gland in which formation of milk take place and from that gland a mother feed their milk to her uh, infant. Mother अपने बच्चे को, अपने इन्फेंट को मिल्क फीड कराती है। आप इन्फेंट नहीं लिख करके हर चाइल्ड भी लिख सकते हैं, हर मतलब यहाँ पर फीमेल के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो I think mammary gland के बारे में समझ में आ गया, इसीलिए इस एनिमल का नाम क्या है, mammals है। कल क्लियर हो गया ना। अब mammals वर्ड ममा से आया, उसका क्या मतलब है ये अभी मैंने जस्ट बताया। अब देखिए, अब mammals ना टेट्रापोडा होते हैं। Mammals are tetrapoda. Tetra stands for four, tetra का मतलब होता है चार, टेट्रा का क्या मतलब होता है चार, and podas stand for leg, ठीक है ना। पोडा का मतलब होता है पैर, मतलब चौपाया, मतलब दो हाथ फोर लिम्ब और दो पैर हिंड लिम्ब, तो कितना हो गया चार। तो हम लोग जितने भी mammals है वो चौपाया है। हम लोग बचपन में पढ़ते थे ना कि बकरी वो चौपाया एनिमल है, टेट्रापोडा। तो mammals are Tetrapoda. Clear हुआ। चलिए अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। इसमें यहां पर एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है। अगर आप एवोल्यूशन पढ़े होंगे क्लास टेंथ में, चूंकि अभी आप क्लास इलेवेंथ में हैं, या जो लोग मतलब टारगेट कोर्स कर रहे होंगे ट्वेल्थ के बाद, तो वो लोग क्लास ट्वेल्थ में एक चीज़ पढ़े होंगे। जब आप लोग एवोल्यूशन पढ़िएगा ना तो एक चीज़ पढ़िएगा कि हमारे जो पूर्वज थे, तो हमारे जो पूर्वज थे वो फोर लिम्ब का इस्तेमाल करते थे वॉक करने में। मैं एक छोटा सा आपको यहाँ पर एक डमी दिखाता हूँ।
देखिए जैसे यहाँ पर इस टेडी बियर में आप देख सकते हैं, ये डॉग का टेडी बियर है, ये आगे वाला हैंड इसको हम लोग फोर लिम्ब कहते हैं, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, हिंड लिम्ब बोलेंगे। तो डॉग वगैरह सब देखिएगा अपने इस फोर लिम्ब का इस्तेमाल करता है चलने में। हम लोग के जो पूर्वज सब थे, तो ट्वेल्थ में पढ़िएगा, रामापिथिकस, ड्रायोपिथिकस, ये सब ना ह्यूमन बीइंग के पूर्वज है, इवोल्यूशन में पढ़िएगा तो अपने फोर रामापिथिकस, ड्रायोपिथिकस ये ह्यूमन बीइंग के पूर्वज थे, ठीक है ना। क्लियर हुआ मेरा बात समझ में आया? तो वो लोग अपने अपने इस फोर लिम्ब का इस्तेमाल करते थे चलने में, जैसे बकरियां वगैरह सब करती है। फिर जैसे जैसे हम लोग इवॉल्व हुए तो आज के दौर में तो हम लोग होमोसैपियंस है, है ना, मॉडर्न ह्यूमन है, है ना, बोलिए। तो हम लोग अपने हिंड लिम्ब का इस्तेमाल करते हैं चलने में और फोर लिम्ब का इस्तेमाल चलने में तो हम लोग नहीं करते हैं। तो यही बात है, याद रखिएगा, mammals are Tetrapoda. Tetra मतलब होता है चार, हम लोग चौपाया है। इसमें मैमल्स में सबसे एडवांस ह्यूमन बीइंग है, वो सिर्फ अपने हिंड लिम्ब, अपने पैर का इस्तेमाल करता है चलने में, और फोर लिम्ब का इस्तेमाल राइटिंग में करता है, खाना वाना करने में करता है। अगर आप बैट देखे होंगे चमगादड़, तो चमगादड़ में आपको एक चीज मिला होगा कि चमगादड़ अपने फोर लिम्ब का इस्तेमाल करता है फ्लाइट करने में, उड़ने में। उसका जो फोर लिम्ब है वो कन्वर्ट कर जाता है एक तरीके से विंग्स में, वो चौड़ा होता है तो उड़ने में उसको मदद करता है बैट में, चमगादड़ में। अच्छा एक बात याद रखिएगा, टेट्रापोडा से रिलेटेड एक बात बता रहे, इनका जो हैंड्स होता है, ठीक है, या जो लेग्स होता है तो वो पेंटामेरस होता है। पेंटामेरस का मतलब क्या कि पांच फिंगर प्रेजेंट होगा, ठीक है ना। तो आप यहाँ पर जरा देख सकते हैं ये चीज। तो इनका जो पाम होता है, जो तलहत्ती होता है, वो पेंटामेरस होता है। One two three four five, मतलब क्या पांच उंगली प्रेजेंट होता है। क्लियर हुआ ना? तो पेंटामेरस का मतलब क्या हो गया, पांच उंगली, जो कि हम लोग और मंकी में भी देखने को मिलता है। तो टेट्रापोडा से रिलेटेड है ये, पेंटामेरस होगा, पांच उंगलियां प्रेजेंट होगी। चलिए अब आ जाते हैं रिस्पायरेशन में। तो मैमल्स की अगर बात है तो रिस्पायरेशन थ्रू लंग्स, मैमल्स का जो रिस्पायरेशन होता है वो लंग्स के थ्रू होता है। और याद रखिएगा पिछले क्लास में ही बताए थे कि अगर कोई ऑर्गेनिज्म अपने लंग्स का इस्तेमाल कर रहा है रिस्पायरेशन के लिए, तो वैसे ऑर्गेनिज्म वैसे ऑर्गेनिज्म के रिस्पायरेशन को हम लोग कहते हैं पल्मोनरी रिस्पायरेशन। क्या बोलते हैं? Pulmonary respiration. तो वैसे रिस्पायरेशन को कहते हैं पल्मोनरी रिस्पायरेशन, जिसका मतलब होता है रिस्पायरेशन थ्रू लंग्स, ठीक है ना। आगे मेरा बात समझ में। तो अगर रिस्पायरेटरी ऑर्गन लंग्स है तो पल्मोनरी रिस्पायरेशन कहलाएगा, जो कि हम लोगों का भी होगा, because we are humans and we are mammals also. Okay, अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहां पर एक खास बात है, डायफ्राम is present. Mammals का एक खासियत होता है कि मैमल्स के पास ना डायफ्राम होता है, जो कि कल आपने बर्ड में देखा था कि बर्ड में डायफ्राम प्रेजेंट नहीं होता है। एक्चुअली होता है क्या कि हम लोग का लंग्स है, लंग्स के नीचे एक शीट ऑफ मसल्स मिलता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, डायफ्राम कहते हैं, ठीक। तो अगर मान के चलिए एक छोटा सा अगर हम लोग यहाँ पर एक रफ स्केच देखेंगे तो ये हम लोगों का लंग्स हो गया, तो लंग्स के नीचे एक शीट ऑफ मसल्स मिलता है। इसी शीट ऑफ मसल्स को हम लोग क्या कहते हैं, डायफ्राम कहते हैं। और ये डायफ्राम mammals में प्रेजेंट होता है। क्लियर है। और जब हम लोग इनहेलेशन और एक्सहेलेशन करते हैं ना, तो इसमें डायफ्राम का बहुत बड़ा एक यूनिक प्रॉपर्टी इन्वॉल्व होता है। जब हम लोग इनहेलेशन करते हैं, मतलब सांस ले रहे होते हैं, तो हम लोगों का जो डायफ्राम है ना वो नीचे की तरफ मूव करता है। तो इनहेलेशन के टाइम में ना हम लोगों का डायफ्राम नीचे की तरफ मूव करता है। जब हम लोग एक्सहेलेशन करते हैं, सांस को छोड़ते हैं, तो हम लोग का डायफ्राम ऊपर की तरफ मूव करता है। ठीक है, तो या पर आप ब्रीथिंग वाले चैप्टर में पढ़िएगा ह्यूमन फिजियोलॉजी में, तो याद रखिएगा mammals में लंग्स के नीचे डायफ्राम प्रेजेंट होता है। क्लियर हो गया। और याद रखना है डायफ्राम के नीचे होता है एब्डोमिनल कैविटी, डायफ्राम के ऊपर होता है चेस्ट कैविटी और थोरेसिक कैविटी। ये बात क्लियर हो गया सबको। चलो अब आगे देखते हैं। mammals का एक प्रॉपर्टी होता है external ear pinnae. Mammals के पास जो है ना external ear pinnae होता है, मतलब ये इसको ईयर pinnae कहते हैं। आप एलिफेंट वगैरह में देखिएगा, इवन चूहों में देखिएगा, कैट में देखिएगा, ठीक है ना, डॉग में देखिएगा, काउ में देखिएगा, काउ बफेलो अपने ईयर pinnae को आगे पीछे आगे पीछे करते रहते हैं। तो mammals का एक फंडा, एक प्रॉपर्टी है कि mammals के पास external ear pinnae होता है। और मैं बता दूं पूरे एनिमल में जितना भी आपने फाइलम पढ़ा, जितना भी आपने क्लास पढ़ा, ईयर pinnae सिर्फ किस में मिला हमको, mammals में मिला। हम लोग chordata में पीसेस भी पढ़े, एम्फीबियंस भी पढ़े, रेप्टाइल भी पढ़े, लेकिन वहां पर हमको ईयर pinnae देखने को नहीं मिला। सिर्फ mammals में ईयर pinnae मिलेगा। ये है ईयर pinnae, समझ रहे हैं ना। हाँ, और mammals का प्रॉपर्टी क्या होता है कि mammals के पास hair होता है। ठीक है, hair का मतलब क्या होता है, बाल। लेकिन मैं क्लियर करके बताना चाहता हूं, यही hair जो होता है ना बाकी अदर mammals में फेदर के फॉर्म में होता है, रुइयां जिसको कहते हैं। मैं दिखाता हूं, जैसे अगर आप डॉग वगैरह को देखिएगा तो डॉग में यही वो hair है जिसको हम लोग फेदर कह रहे हैं। काउ बफेलो सब में भी देखिएगा रुइयां हल्का हल्का निकला रहता है। भालू में देखिएगा तो बहुत लंबे लंबे साइज का फेदर आपको देखने को मिलेगा। I think ये बात क्लियर हो गया होगा। तो mammals का प्रॉपर्टी है कि उसके पास hair होता है। चलिए एक बात और बता दूं, हम लोग अपने बारे में बता दें, ह्यूमन बीइंग के बारे में। आपसे अगर कोई पूछेगा कि ह्यूमन बीइंग के स्किन का ऐसा कौन सा पार्ट है जिसमें hair नहीं है, तो बोलिएगा पाम। पाम हमारे स्किन का वो पार्ट है जिसमें फेदर प्रेजेंट नहीं होता है, और ना ही आपको लिप पर फेदर प्रेजेंट होगा। इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब आप ही सोचिए अगर लिप पे फेदर होता तो कितना अजीब लगता, ठीक है ना। तो ये बात है, तो ना तो लिप पर फेदर होता है और ना ही पाम पे फेदर होता है। अच्छा, इसका एक कारण ये भी है कि लिप नीचे से ऊपर की तरफ आया, अगर इसको ऐसे कीजिएगा तो ये आपको होता ना, ये थोड़ा क्या हो गया, पलट गया, तब ये लिप का फॉर्मेशन किया है। अंदर देखिए ये लाल है ना, तो ये लिप का फॉर्मेशन किया है, ठीक है ना। तो वैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं इसके बारे में, लिप पर और पाम पर आपको hair प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ है। अब पाम, अगर हाथ के पाम पे फेदर नहीं है तो पैर का जो तलवा होता है उस पर भी फेदर मतलब hair प्रेजेंट नहीं होगा, ठीक है। आप देखते होंगे गाँव सब में जिस घास पर लोग चलते हैं, जिस ज़मीन पर ज़्यादा चलते हैं तो उस पर घास नहीं उगता है। तो ऐसा ही कुछ समझो, हम लोग चूंकि अपने पाम का लगातार इस्तेमाल करते हैं ना, तो इस पर अगर थोड़ा सा hair आया भी तो आगे ग्रो नहीं कर पाएगा। अब वैसे भी एक बात मैं बताना चाहता हूँ, hair वहीं पर निकलता है जहाँ पर हेयर फॉलिकल्स होते हैं, है ना। जहाँ पर हेयर फॉलिकल्स होंगे वहीं पर hair निकलेंगे। और पाम पर, तलहत्ती पर और पैर का जो तलवा होता है उस पर हेयर फॉलिकल्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। और बाकी आप देखिएगा यहाँ पर ना, अब आप बोलिएगा कि सर मेरे फेस पे भी बाल नहीं है, तो छोटा छोटा रुइयाँ आपको मिलेगा, जो छोटा छोटा माइक्रोस्कोपिक hair के तरह छोटा छोटा रुइयाँ आपको मिलेगा, ठीक है ना। तो कान पे भी यहाँ पे छोटा छोटा क्या मिलेगा, रुइयाँ मिलेगा। एक बार नोज के अंदर भी आपको क्या मिलता है, वहाँ पर बड़ा बड़ा बाल देखने को मिलता है, और यहाँ पर छोटा छोटा रुइयाँ मिलेगा, ऐसे खींचेगा तो लगेगा ही कुछ खिंचा रहा है, ठीक है। अब बियर्ड वगैरह सब बड़का बड़का दाढ़ी मिलेगा, बाल सब भी लंबा लंबा, तो इस सब में हेयर फॉलिकल्स है, लेकिन तलहत्ती पर कुछ नहीं मिलेगा, इसमें हेयर फॉलिकल्स प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। चलिए तो हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पर देखिए mammals के पास टीथ होते हैं, मतलब दांत होते हैं। और ये दांत कहाँ प्रेजेंट होता है, जॉ में। जॉ का मतलब क्या होता है, जबड़ा, सॉकेट ऑफ जॉ बोन। मैं यहाँ पर एक डायग्राम की मदद से दिखाना चाहता हूँ, आपने कॉलगेट वगैरह का प्रचार देखा होगा, तो आप देखिएगा एक सॉकेट ऑफ जॉ बोन होता है इस टाइप से, और इसी सॉकेट ऑफ जॉ बोन में आपका टीथ क्या होता है, एम्बेडेड होता है, ठीक है। तो सॉकेट ऑफ जॉ बोन में टीथ आपका क्या है, एम्बेडेड है। क्लियर हुआ? और ये चीज बायोलॉजी में पढ़िएगा, इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं थीकोडेंट। क्या बोलते हैं, थीकोडेंट। थीकोडेंट का मतलब होता है attachment of teeth in the socket of jaw bone is called thecodont. ये चीज पढ़िएगा जूलॉजी में, जब आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ाया जाएगा तो वहां पर, ठीक है। थीकोडेंट, इस टीथ जो जबड़ा में होता है इसको कहते हैं थीकोडेंट, ठीक है ना। चलो अब यहां पर बताते हैं, mammals का जो हार्ट होता है वो फोर चेम्बर्ड होता है। mammals के हार्ट कितने चैम्बर होते हैं, फोर चैम्बर होते हैं। और आपको शायद पता होगा कि हार्ट जो होता है वो ट्रायंगुलर शेप का होता है। और यह भी बताया गया होगा कि हार्ट जो होता है वो थोरेसिक कैविटी में होता है, दो लंग्स के एकदम बीच में, सेंटर में, और लेफ्ट साइड थोड़ा टिल्टेड होता है, झुका हुआ होता है हार्ट। हार्ट में मैं बता दूं चार चैम्बर्स होते हैं। ये हो गया लेफ्ट ऑरिकल, नीचे वाला हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल, इधर वाला हो गया राइट ऑरिकल, और ये हो गया राइट वेंट्रिकल। तो कुल मिलाकर के चार चेंबर होते हैं हार्ट में, जिसमें ऑरिकल्स का काम है ब्लड को रिसीव करना और वेंट्रिकल्स का काम है ब्लड को पंप करना। तो ह्यूमन बीइंग के हार्ट फोर चेंबर होते हैं। और human beings are warm blooded. Warm blooded का मतलब क्या होता है, तो कल बताया था वार्म ब्लडेड का मतलब होता है होमियोथर्मस। होमियो का मतलब होता, होमो का मतलब होता है सेम, और थर्मा का मतलब होता है टेम्परेचर। मतलब जितने भी mammals होते हैं वो अपने टेम्परेचर को हमेशा सेम रखते हैं। बाहर चाहे लाख ठंडा हो जाए लेकिन कुछ फिजिकल प्रोसेस करके वो अपने इंटरनल टेम्परेचर को मेंटेन रखेंगे। अब बाहर अगर लाख गर्मी पड़ जाए तो अपने इंटरनल टेम्परेचर को मेंटेन करेंगे। जैसे आपने डॉग वगैरह को देखा होगा कि गर्मी के टाइम में अपना टंग बाहर निकाले रहता है तो सलाइवा टप टप गिरता है। सलाइवा इवेपोरेट करने के लिए हीट कौन देता है? उसका टंग, जिससे उसका जुबान ठंडा हो जाता है। तो mammals are warm blooded मतलब होमियोथर्मस। I think ये बात आपको समझ में आया होगा, आप इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, तो अभी थोड़ा देर पहले मैंने इसके hair को फेदर बोल दिया था। फेदर से ज़्यादा अच्छा वर्ड अगर हम लोग फर बोले तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक। तो फेदर नहीं बोल करके फर बोलिए। जो जानवर के जो बाल होते हैं बाकी अदर एनिमल के जैसे डॉग वगैरह या कैट वगैरह के जो hair होते हैं उनको फर बोलिए तो ज़्यादा अच्छा है। अब mammals का अगला प्रॉपर्टी क्या है? इंडोस्केलेटन। मतलब क्या, अंदर का जो इंडोस्केलेटन होता है, मतलब जो ढांचा होता है वो किसका बना होता है? तो मैंने यहाँ पर देखिए, मैं ना यहाँ पर आपको शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको मेन मेन बात सब याद रहे एन सी ई आर टी का। तो mammals का इंडोस्केलेटन किसका बना होता है? बोन्स एंड कार्टिलेज का। क्लियर हुआ ना? तो इंडोस्केलेटन mammals का बोन और कार्टिलेज का बना होता है। अब जैसे हम ही लोग का देख लो, नोज का जो टिप होता है ये कार्टिलेज का बना होता है, ये फ्लेक्सिबल होता है, ठीक है ना। और कार्टिलेज के सेल को कहते हैं कॉन्ड्रियोचाइटिस, सॉरी कार्टिलेज के सेल को क्या कहते हैं? कॉन्ड्रियोसाइट्स, ठीक है ना। और कार्टिलेज के स्टडी को कहेंगे कॉन्ड्रियोलॉजी, और बोन के स्टडी को कहते हैं ऑस्टियो ऑस्टियोलॉजी, और बोन सेल को क्या कहते हैं? ऑस्टियोसाइट्स। उसी तरह हम लोग का ईयर पिन्ना किसका बना हुआ है? कार्टिलेज का बना हुआ है, ठीक है। अब बाकी ये सब बोन है अंदर में। तो तो mammals का एंडोस्केलेटन बोन का और कार्टिलेज का बना होगा, और ज्यादातर जगह पर बोन होता है, कार्टिलेज कहीं कहीं पर होता है। फिर क्या लिखा हुआ है? फर्टिलाइजेशन is internal, मतलब मेल और फीमेल गैमेट का जो मीटिंग होगा वो इंटरनल होगा फीमेल बॉडी के अंदर। तो याद रखिए, क्योंकि जनरली आपको पता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में फर्टिलाइजेशन फीमेल के बॉडी के अंदर ही होता है। और mammals में जो फीमेल होती हैं उनका जो ओविडक्ट होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, तो ओविडक्ट में फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है ना। फिर यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? डेवलपमेंट is direct. वैसे भी जितने भी chordata है उन सब का डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है, इनडायरेक्ट नहीं होगा। तो डेवलपमेंट is direct. अब अगले पॉइंट आते हैं, mammals are viviparous. देखिए डियर स्टूडेंट, दो तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं, Oviparous और विविपेरस। Oviparous और विविपेरस। तो विविपेरस वैसे एनिमल को कहते हैं जो डायरेक्टली यंग वंस को जन्म देते हैं। जैसे हम लोग डायरेक्टली जन्म लिए हैं ना, अंडे में से तो बाहर नहीं आए हैं। लेकिन आप मुर्गी वगैरह को देखिएगा मतलब बर्ड्स को या रिप्टाइल को, स्नेक वगैरह सबको, तो अंडे में से मतलब एग में से बाहर आते हैं, तो वैसे एनिमल को कहते हैं Oviparous, Oviparous. अब इसको याद करने का ट्रिक क्या है, तो Oviparous का जो ओ है वो किसका सिंबल है, एग का। तो Oviparous में से जो ऑफस्प्रिंग बाहर आते हैं वो अंडे में से, एग में से बाहर आते हैं, ठीक है ना। तो mammals Oviparous नहीं है, mammals क्या है, mammals are viviparous. लेकिन आपको तो पता है एक्सेप्शन हर जगह प्रेजेंट होता है, अपवाद। तो mammals का दो एक्सेप्शन आपको याद रखना है, बेसिकली दो, वैसे तो उससे ज्यादा होता है। तो ऐसे दो mammals है जो विविपेरस नहीं होकर के Oviparous है। एक है आपको इचिडिया और दूसरा है प्लेटिपस। तो याद रखिएगा Echidia and platypus are oviparous mammal. तो इचिडिया और प्लेटिपस जो है ना वो विविपेरस नहीं है, वो Oviparous है, ठीक है ना। तो I think ये बात समझ में आ गया। मतलब इचिडिया और प्लेटिपस में क्या होता है कि उनकी फीमेल्स एग देती हैं मुर्गी की तरह, अंडा, फिर उस अंडे में से क्या होता है बच्चे बाहर निकलते हैं एक सर्टेन इंक्यूबेशन पीरियड के बाद। अब जरा देख लेते हैं mammals का कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे कि mammals में डॉग, मैंने यहाँ पर साइंटिफिक नेम लिख दिया है, एक स्टूडेंट ने मुझे रिकमेंड किया था अभी, ठीक है। तो डॉग का साइंटिफिक नेम क्या होगा, कैनिस। तो डॉग का साइंटिफिक नेम क्या हो जाएगा, कैनिस। अब इसको याद करने का ट्रिक क्या होगा, तो ऐसे समझिए, डॉग को आप देखिएगा तो डॉग को जब मुंह खोले रहता है तो उसको देखिएगा केनाइन सामने आपको नजर आएगा। हालांकि डॉग ओमनीवोरस होता है, ठीक है, लेकिन फिर भी डॉग को देखिएगा सामने केनाइन होता है, और डॉग तो पेट एनिमल है, वो अधिकतम लोग अपने घर में पालते हैं। तो डॉग को केनाइन होता है, तो डॉग को देखिएगा तो मेरा ये वीडियो का ये पॉइंट याद रखिएगा, आपको केनाइन का याद आ जाएगा जब डॉग मुंह खोले रहता है। तो केनाइन से याद कर लीजिए कैनिस, याद हो गया डॉग का साइंटिफिक नेम। चलिए कैट, तो आप सुने होंगे कि बिल्ली को मछली बहुत पसंद है, और कैट का साइंटिफिक नेम क्या है, फेलिश। ये देखने में, ये सुनने में कैसा लगता है, फिश, फिश के जैसा। और आपने कहावत सुना होगा फुलिश कैट, ये भी आपने सुना होगा इंग्लिश में फुलिश कैट। तो देखिए ना, तो याद करने का ट्रिक क्या है, तो मच, तो बिल्ली को मछली पसंद होता है फिश, इसलिए इसका नाम क्या हो जाएगा, फेलिश। ये याद करने का ट्रिक है। तो कैट का साइंटिफिक नेम क्या होता है, Felis, F E L I S, ठीक है ना। अब आ जाते हैं मंकी, ठीक है ना। तो मंकी, मंकी भी मैमल है। मंकी का साइंटिफिक नेम क्या है, मकाका। तो मंकी को देखिएगा झूठ बोलेगा मकाका, ऐसे इस टाइप से करते रहता है। तो आप याद कीजिएगा मंकी का साइंटिफिक नेम क्या हो जाएगा, मकाका। और अब आ जाते हैं ह्यूमन बीइंग के बारे में। तो ह्यूमन बीइंग का साइंटिफिक नेम तो बच्चा बच्चा जानता है, होमो सैपियंस, ठीक है ना। I think इतना सारा बात आप लोग को समझ में आया होगा। ये था मैमल से रिलेटेड कुछ खास प्रॉपर्टी। और एक बात याद रखिएगा, अगर हम लोग इवोल्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो सबसे एडवांस मैमल जो है वो ह्यूमन बीइंग है।
और धरती पर एवोल्यूशन खत्म नहीं हुआ है, एवोल्यूशन कंटिन्यू है। आया ना मेरा बात समझ में? तो I think ये सारा बात समझ में आया। और जो भी चीज़ अगर आपको कुछ लगे कि कुछ और बताना चाहिए तो कमेंट में बताइएगा, फिर मैं आपको बताऊंगा आगे और सारा चीज़ वहाँ पर। और ये नीट से रिलेटेड वीडियो था, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much, जय हिंद and have a nice day.